यू पी के बरेली में पुलिस पर सनसनीखेज आरोप, मास्क न लगाने पर हाथ पैर में कील ठोकी, पीड़ित शख्स ने वीडियो बना करके वायरल किया।
कील ठोकने के आरोपों पर बरेली एस एस पी का जवाब, कहा गिरफ्तारी से बचने के लिए शख्स ने खुद ही कील ठोकी है।
व्हाट्सएप को केंद्र सरकार का जवाब, निजता के अधिकार का सम्मान करती है भारत सरकार, किसी का अधिकार नहीं छीन सकती।
I P S अधिकारी सुबोध कुमार जायसवाल ने सी बी आई के निदेशक का पद संभाला। उन्नीस सौ पचासी बैच के I P S अधिकारी हैं जायसवाल।
इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने बाबा रामदेव के खिलाफ पी एम मोदी को लिखी चिट्ठी, रामदेव पर वैक्सीनेशन के खिलाफ अफवाह फैलाने का आरोप, कार्रवाई की मांग।
बाबा रामदेव को एक हजार करोड़ का नोटिस, एलोपैथी पर दिए गए बयान को लेकर उत्तराखंड इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से मानहानि का नोटिस भेजा गया है।
भारतीय कोस्ट गार्ड के वैभव और ब्रज जहाज कोलंबो बंदरगाह पहुंचे हैं। सिंगापुर के जहाज में लगी आग बुझाने में कर रहे हैं मदद।
गाजियाबाद में दिन दहाड़े छियानवे लाख रुपए की लूट, परिवार और बच्चों को बंधक बनाकर लूट, प्लॉट खरीदने के लिए घर में रखी थी रकम।
बिहार के जहानाबाद में भरभरा कर गिरा तीन मंजिला मकान, कोई हताहत नहीं, मलबा हटाने का काम जारी है।
गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों ने जमकर किया हुड़दंग, प्रदर्शन के नाम पर पुलिस से उलझे किसान।
zee Hindustan से खास बातचीत में बोले किसान नेता राकेश टिकैत, बोले हां हंगामा होगा, कोई कुछ नहीं कर सकता।
सरकार का पुतला जलाने आए किसानों ने जमकर हंगामा किया, किसी भी तरह से किसी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया गया।
हाँ हाँ हो जाओ, हंगामा होगा। हाँ हाँ हो जाओ, हंगामा होगा।
किसानों के ब्लैक डे पर महिलाएं भी हुई शामिल, गाजीपुर बॉर्डर पर सरकार के खिलाफ जमकर की नारेबाजी।
अरे हमारे में ताकत है, ले आए भीड़, ले है ना ताकत है तो भीड़ मंगवा ली। अरे हमारे में ताकत है, ले आए भीड़, ले है ना ताकत है तो भीड़ मंगवा।
किसानों के ब्लैक डे के समर्थन पर महिलाएं भी इसमें शामिल हुई हैं। गाजीपुर बॉर्डर पर सरकार के खिलाफ इन्होंने भी जमकर नारेबाजी की।
kisan andolan के छह महीने पूरे, आज का दिन ब्लैक डे के रूप में मना रहे हैं किसान। दिल्ली के सभी बॉर्डर्स पर पुलिस का सख्त पहरा।
किसानों का ब्लैक डे बढ़ा सकता है दिल्ली की मुसीबत। गाजीपुर बॉर्डर से सिंघू बॉर्डर तक किसानों का जमघट, दिल्ली पुलिस ने बढ़ाई सुरक्षा।
दिल्ली के गाजीपुर बॉर्डर पर किसान नेता राकेश टिकैत ने काले झंडे फहराए, जहां ब्लैक डे पर सभी किसानों से की थी झंडा फहराने की अपील।
किसान नेता राकेश टिकैत ने की एम एस पी और स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट लागू करने की मांग, कहा मांगे पूरी होने तक जारी रहेगा ये आंदोलन।
राकेश टिकैत ने कहा, सरकार हमारी बात नहीं सुन रही है, इसीलिए हमने काले झंडे उठाए, मांगे पूरी नहीं होने तक जारी रहेगा आंदोलन।
दिल्ली यूपी हरियाणा बॉर्डर पर बढ़ाई गई सेंट्रल फोर्सेस के जवानों की संख्या, उपद्रव की आशंका के मद्देनजर यह फैसला।
सिंघू बॉर्डर पर किसानों ने लगाया टेंट। kisan andolan के छह महीने पूरे होने पर ब्लैक डे मनाने के लिए दिल्ली की सीमाओं पर पहुंचे किसान।
सिंघू बॉर्डर पर जमा हुए किसानों ने जमकर की नारेबाजी, केंद्र सरकार से हर हाल में कृषि कानून वापस लेने की मांग की।
टिकरी बॉर्डर पर किसानों का प्रदर्शन, कोरोना काल में सोशल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन और बिना मास्क के किया जा रहा है प्रदर्शन।
गाजीपुर बॉर्डर पर प्रदर्शन करने आए किसानों ने zee Hindustan की संवाददाता को कवरेज से रोका, रिपोर्टिंग करते समय सामने आए किसान।
पंजाब के अमृतसर में किसानों का प्रदर्शन, ब्लैक डे पर काले झंडे लेकर सड़कों पर उतरे किसान, जमकर किया हंगामा।
अमृतसर में अकाली दल के नेता विक्रम सिंह मजीठिया ने दिया किसानों को समर्थन, अपने घर के बाहर लहराए काले झंडे।
हरियाणा के सिरसा में किसानों ने घरों की छत पर लगाए काले झंडे, केंद्र सरकार से नए कृषि कानून वापस लेने की मांग भी की।
यूपी के मुजफ्फरनगर में नहीं दिख रहा है किसानों के ब्लैक डे का असर, खेतों में किसान आम दिनों की तरह काम करते नजर आए।
श्रवण सिंह पंढेर ने सिंघू बॉर्डर से दूर पंजाब में अपने घर पर लगाया झंडा। पंढेर उन चालीस नेताओं में से एक हैं जो विज्ञान भवन में सरकार के साथ मीटिंग करने जाते थे।
अमृतसर में दिखा किसानों के ब्लैक डे का असर, कृषि कानून से नाराज किसानों ने अपने घरों में फहराए काले झंडे।
पंजाब के मोगा में किसानों के अलग अलग जत्थों ने काले झंडे लगाकर प्रदर्शन किया, केंद्र सरकार से कृषि कानून रद्द किए जाने की मांग की।
किसानों के काला दिवस का असर आगरा में भी देखने को मिला, किसानों ने घरों पर काले झंडे लगाकर के जताया विरोध, पुलिस ने किसान नेताओं को किया नजरबंद।
लखनऊ में किसानों के काला दिवस के समर्थन में प्रदर्शन, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी ने kisan andolan को लेकर शांति प्रदर्शन किया।
हरियाणा में उपद्रव करना पड़ेगा महंगा, संपत्ति वसूली विधेयक दो हज़ार इक्कीस पर लगी मुहर, हिंसक आंदोलन की अगुवाई करने वालों से होगी वसूली, संपत्ति भी होगी जब्त।
राज्यों में वैक्सीन की बर्बादी पर केंद्र सरकार ने जताई नाराजगी, झारखंड और छत्तीसगढ़ में सैंतीस प्रतिशत बर्बाद हो रही है वैक्सीन।
अरविंद केजरीवाल का केंद्र सरकार पर निशाना, कहा देश वैक्सीन क्यों नहीं खरीद रहा, चार दिन से अठारह प्लस वालों का वैक्सीनेशन बंद है, अगर दिल्ली सरकार हारी तो देश हारेगा।
अरविंद केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा, हमें टीम इंडिया की तरह लड़ना होगा, वैक्सीनेशन के बाद ही कोरोना से जीत पाएंगे।
आप नेता आतिशी का केंद्र सरकार पर निशाना, कहा दूसरी लहर में भी हम युवाओं को वैक्सीन नहीं दे पा रहे हैं, केंद्र सरकार फाइजर, जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन को अप्रूवल दे।
बीजेपी नेता मीनाक्षी लेखी का केजरीवाल पर हमला, कहा वे अपनी नाकामी छिपाने के लिए केंद्र सरकार को निशाना बना रहे हैं, लोगों को गुमराह करने का केजरीवाल का है षड्यंत्र।
सी एम केजरीवाल के आरोपों पर हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज का बयान, कुछ राजनीतिक दल देश में अस्थिरता फैलाना चाहते हैं, केजरीवाल उसका हिस्सा है।
दिल्ली का पहला ड्राइव थ्रू वैक्सीनेशन शुरू हुआ। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इसकी शुरुआत की है।
दिल्ली में भी अब गाड़ी में बैठे बैठे लगने लगा है टीका। ड्राइव थ्रू वैक्सीनेशन के शुभारंभ पर केजरीवाल ने कोरोना की जंग में वैक्सीनेशन को माना बड़ा हथियार।
दिल्ली में कोरोना के चौबीस घंटे के अंदर एक हजार चार सौ इक्यानवे नए केस सामने आए, एक सौ तीस संक्रमितों की मौत हो गई।
दिल्ली में कोरोना के केस में भारी गिरावट, पॉजिटिविटी रेट दो फीसदी से नीचे एक दशमलव नौ तीन प्रतिशत तक पहुंची।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, सभी लोग मिलकर कोरोना के खिलाफ लड़ रहे हैं, कोरोना का खतरा भी टला नहीं है, सौ साल में ऐसी महामारी नहीं आई।
देश में चौबीस घंटे में कोरोना के दो लाख से ज्यादा मामले, एक दिन में कोरोना से चार हजार एक सौ सत्तावन मरीजों की मौत हुई।
देश में कोरोना के एक्टिव केस पच्चीस लाख से नीचे, अब तक कुल तीन लाख ग्यारह हजार तीन सौ अट्ठासी की मौत।
कुशीनगर के सुखवालिया गांव के रहने वाली एक बच्ची से मिले सी एम योगी आदित्यनाथ। बच्ची को योगी ने कृष्ण राधा की एक प्रतिमा भेंट की है। कोरोना पीड़ित परिवार से मुलाकात की।
उत्तर प्रदेश में एक जून से वैक्सीनेशन में आएगी तेजी। सभी पचहत्तर जिलों में अठारह से चवालीस साल की उम्र के लोगों के लिए वैक्सीनेशन, बारह साल से छोटे बच्चों के अभिभावकों को दी जाएगी प्राथमिकता।
योगी सरकार का अहम फैसला, यू पी में कोविड नेगेटिव होने के बाद पोस्ट कोविड दिक्कतें झेल रहे मरीजों का निःशुल्क इलाज करेगी सरकार।
उत्तर प्रदेश में घट रहे कोरोना के मामले, इस पर योगी आदित्यनाथ बोले, उत्तर प्रदेश में आज तीन हजार तीन सौ कोरोना संक्रमित मिले, पॉजिटिविटी रेट तीन प्रतिशत के आसपास।
वाराणसी में भी ब्लैक फंगस का हुआ जानलेवा असर, चौबीस घंटे में तीन मरीजों की जान चली गई। बी एच यू में अब तक सोलह मरीजों की मौत हो चुकी है।
प्रयागराज में गंगा किनारे रेत में दफन किए गए शव से कपड़े हटाने के मामले में डी एम ने दिए जांच के आदेश। गंगा किनारे मिले थे सैकड़ों शव।
बिहार के फारबिसगंज में बाढ़ग्रस्त इलाकों में वैक्सीनेशन के लिए टीका एक्सप्रेस की शुरुआत की गई है।
उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर में स्वास्थ्य विभाग की बड़ी लापरवाही का आरोप, लोगों को अलग अलग कोरोना की वैक्सीन लगाई गई है।
बिहार के पटना में वैक्सीन की हुई कमी, अठारह साल से अधिक उम्र वालों को आज नहीं लग पाया टीका, सिर्फ पैंतालीस से अधिक उम्र वालों का हुआ वैक्सीनेशन।
बिहार के सीतामढ़ी में लॉकडाउन का उल्लंघन पड़ा महंगा, बेवजह घर से निकलने वालों पर पुलिस ने की कार्रवाई, बीच सड़क पर उठक बैठक करवाई।
पंजाब में कोरोना के बाद अब ब्लैक फंगस का भी कहर, पटियाला में ब्लैक फंगस के बाईस मरीज, पटियाला में ब्लैक फंगस से अब तक छह लोगों की मौत हुई।
उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में पैर पसार रहा है ब्लैक फंगस। के जी एम यू में ब्लैक फंगस के इक्कीस नए मरीज, चौबीस घंटे में के जी एम यू में चार की मौत हो गई, जबकि एक सौ सत्तर मरीजों का इलाज जारी है।
राजस्थान के बीकानेर में एक डेढ़ साल के बच्चे में ब्लैक फंगस की पुष्टि हुई है, बच्चे का इलाज जारी, पहले से ब्लड कैंसर से पीड़ित है बच्चा।
कोरोना से निपटने के लिए एक्शन में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत, ऋषिकेश में डी आर डी ओ के पांच सौ बेड के कोविड अस्पताल का उद्घाटन किया।
बिहार के बेगूसराय में एक शादी समारोह में उड़ी कोविड गाइडलाइंस की धज्जियां, बार बालाओं ने किया डांस, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल।
हैदराबाद में कोरोना मरीजों के लिए मस्जिद में बनाया गया आइसोलेशन सेंटर, मरीजों को मुफ्त में दिया जा रहा है इलाज।
पश्चिम बंगाल के मिदनापुर में yaas tufan का कहर, कई ग्रामीण फंसे हैं, भारतीय सेना ने किया रेस्क्यू।
पश्चिम बंगाल में हुगली नदी का जलस्तर बढ़ा, उलुबेरिया शहर के कई इलाके जलमग्न हो गए।
ओडिशा के तट से टकरा गया yaas tufan, बालासोर से बीस किलोमीटर दूर एक सौ तीस से एक सौ चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से मचाई तबाही।
ओडिशा के भद्रक जिले के धामरा पोर्ट से टकराया yaas cyclone, तेज हवाओं के साथ हो रही है भारी बारिश।
ओडिशा के पारादीप में yaas tufan का कहर, तेज हवाओं और बारिश के चलते समंदर किनारे खड़ी नावों को बड़ा नुकसान हुआ।
yaas tufan के चलते पश्चिम बंगाल के मिदनापुर में गाड़ियां तहस नहस हो गई, इलाके में चारों तरफ पानी भर चुका है।
पश्चिम बंगाल के मेदिनीपुर के ग्रामीण इलाकों में एन डी आर एफ का रेस्क्यू ऑपरेशन, लोगों को पहुंचा दिया गया सुरक्षित स्थान पर।
पश्चिम बंगाल के दीघा घाट पर yaas tufan का सबसे ज्यादा असर, समंदर में उठ रही है ऊंची ऊंची लहरें, आसपास के इलाकों में फैला समंदर का पानी।
चक्रवाती तूफान यास के लिए गठित कमांड सेंटर में ममता बनर्जी yass cyclone की तैयारियों की समीक्षा की इन्होंने।
बंगाल ओडिशा के कई इलाकों में बारिश जारी, धमरा बंदरगाह पर तूफान को देखते हुए एन डी आर एफ ने जारी किया अलर्ट।
पश्चिम बंगाल के दीघा में शहर में समंदर का पानी घुसने से लोगों में दहशत, समंदर में उठी ऊंची ऊंची लहरें।
ओडिशा के धमरा में भीषण चक्रवात में बदला yaas tufan, तेज हवाओं के साथ जोरदार बारिश जारी।
पूर्वी मिदनापुर के दीघा में yaas tufan से पहले तेज हवाओं का कहर, जगह जगह पेड़ भी गिरे, राहत और बचाव कार्य में हो रही है परेशानी।
yaas tufan के मद्देनजर कोलकाता एयरपोर्ट से सभी उड़ानें रद्द की गई, करीब आठ बजे तक बंद है एयरपोर्ट, यात्रियों को दी गई है सूचना।
आंध्र प्रदेश के विजयनगरम में भी yass cyclone का असर, समंदर में उठ रही हैं ऊंची ऊंची लहरें, रुक रुक करके हो रही है बारिश भी।
पश्चिम बंगाल के दीघा के ताजपुर में डूबे गांव, एन डी आर एफ की टीम ने बोट से ग्रामीणों का रेस्क्यू किया।
पश्चिम बंगाल के उत्तर चौबीस परगना के हिंगलाज में yaas tufan का असर, बारिश के बाद लोगों के घरों में और दुकानों में पानी घुसा।
चक्रवाती तूफान यास का मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में असर, रीवा, जबलपुर और शहडोल में दो दिनों के लिए गेहूं की खरीदी बंद की गई, तो कई जगहों पर तेज बारिश का अलर्ट।
झारखंड के रांची में कई इलाकों में जलभराव हुआ, लगातार बारिश के बाद खुली नगर निगम की पोल, मेयर और अधिकारी दे रहे हैं अपना अपना तर्क, आम लोग परेशान।
उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी के भाई अरुण द्विवेदी ने असिस्टेंट प्रोफेसर के पद से इस्तीफा दिया, कहा ये भाई पर लग रहा है आरोप गलत है, ई डब्ल्यू एस कोटे के तहत मिला था पद।
सागर पहलवान हत्या मामले में दिल्ली पुलिस ने चार और आरोपियों को गिरफ्तार किया, पकड़े गए आरोपी काला असौड़ा गैंग के सदस्य।
उत्तर प्रदेश के वाराणसी में एक क्लिक पर मिलेगी अपराधियों की सभी जानकारी, पुलिस ने डिजिटलाइज करने के लिए कदम उठाया, जहां पुलिस कमिश्नरेट ने ऑपरेशन दस्तक की शुरुआत की है।
अयोध्या में राम जन्मभूमि निर्माण में नींव की पांचवी परत भी बनकर के तैयार, पहली बार लेजर लाइट के सहारे रात में हुआ निर्माण कार्य।
मध्य प्रदेश के ग्वालियर में सरफरे बदमाश ने आधी रात को किया मासूम बच्ची का अपहरण, सी सी टी वी में कैद हुई वारदात।
झारखंड के गुमला में सेक्स रैकेट का हुआ पर्दाफाश, पुलिस की छापेमारी में भांडाफोड़ हुआ, चार महिलाएं और एक युवक गिरफ्तार।
उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में एक शख्स ने पारिवारिक विवाद में पत्नी की हत्या कर दी, तीन बच्चों को नदी में फेंका। आरोपी की निशानदेही पर बच्चों की तलाश जारी।
जैसलमेर के सीमावर्ती इलाकों में एक बार फिर से टिड्डियों का कहर छा सकता है, जिले में अलर्ट।
मध्य प्रदेश के राजगढ़ में कोरोना कर्फ्यू में पच्चीस जुआरियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया। पकड़े गए आरोपियों का पुलिस ने जुलूस भी निकाला।
राजस्थान के जयपुर में अनियंत्रित होकर के सोयाबीन तेल से भरा टैंकर पलटा, तेल लूटने के लिए ग्रामीणों ने मची होड़।
राजस्थान के फतेहगढ़ में दलित परिवार पर हमला। हमले में एक महिला समेत चार लोग गंभीर रूप से जख्मी हो गए। जमीन विवाद में हमला किया गया और मारपीट हुई।
राजस्थान के कोटा में जानवरों को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए चिड़ियाघर को बंद कर दिया गया। हवा में वायरस न फैले इसके लिए केमिकल का भी छिड़काव किया जा रहा है।
उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में मंदिर के पुजारी की हत्या से हड़कंप। धारदार हथियार से अज्ञात हमलावरों ने वारदात को दिया अंजाम।
यू पी के अयोध्या की कान्हा उपवन गौशाला की बदहाली का वीडियो वायरल, बुरे हालात में नजर आ रहे हैं गोवंश, निगम के अधिकारियों पर लगा भ्रष्टाचार का आरोप।
समस्तीपुर में हथियारबंद अपराधियों ने निजी क्लिनिक में भर्ती एक मरीज पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। पूरी वारदात सी सी टी वी कैमरे में कैद, बाल बाल बचा शख्स।
हरियाणा में संपत्ति क्षति वसूली विधेयक बना कानून, राज्यपाल ने विधेयक पर लगाई मुहर।
और बिहार के सासाराम में युवक ने पिता और भाई के लिए जान, धारदार हथियार से की हत्या। पैसे के लेन देन को लेकर चल रहा था विवाद।